हेलो गाइस, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Lakshya with BHAVESH GAJPAL में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए रेड बटन को दबा के, साथ ही बाजू में जो बेल आइकॉन हो उसको प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके और वीडियोस को शेयर कीजिए। चलिए आज हम देखने वाले हैं C G P S C A C F ranger का पेपर टू 2016 का देखने वाले हैं। ठीक है, 2016 का पेपर वन का वीडियो बन चुका है, 2017 के दोनों वीडियो बन चुके हैं, मतलब कुल तीन वीडियो बन चुके हैं पेपर के। यही लास्ट वीडियो था जो बचा हुआ था। इसमें आज हम विज्ञान, प्रौद्योगिकी और पर्यावरण को देखने देखने वाले हैं, जो कि पांच भागों में बटा हुआ। विज्ञान के अंतर्गत तीन भाग, प्रौद्योगिकी और पर्यावरण, कुल पांच भाग। पांच भाग के तीस तीस क्वेश्चन, तो डेढ़ सौ क्वेश्चन कुल देखेंगे। ठीक है, वीडियो में अंत तक बने रहे। मैं आपको टॉपिक वाइज बताऊंगा भी कि कौन कौन से चैप्टर से ट्वेल्थ के, इलेवन ट्वेल्थ के कौन कौन से चैप्टर से कौन कौन सा टॉपिक आया हुआ है। ठीक है, तो थोड़ा सा आपको इंडिकेट भी कर दूंगा कि आपको कौन सा बुक भी इसमें इसके लिए प्रेफर करना है, और इसके संबंधित जो क्वेश्चन आया हुआ है उससे संबंधित मैं वीडियो डाल ही रहा हूँ, और जो भी वीडियो बना रहा हूँ उसमें आपको क्वेश्चन को दिखा भी रहा हूँ कि ये क्वेश्चन सब आए हुए हैं। चलिए देखते हैं, पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा क्वेश्चन, देखते ध्यान दीजिएगा। निम्न में से कौन सा उच्च संक्षारक लवण है? ठीक है, संक्षारक लवण है। Which of the following is highly corrosive salt. जो इंग्लिश वाले वो इंग्लिश में पढ़ते जाए, मैं हिंदी में पढ़ते जाऊंगा, नहीं तो फिर दो तीन घंटे का वीडियो बन जाएगा अगर डेढ़ सौ क्वेश्चन को पढ़ूंगा तो। ठीक है, छोटा वीडियो बनाना चाहता हूँ मैं, तो इसका आंसर आएगा A G C L two. ठीक है, H G sorry H G C L two. H G क्या है? मर्क्यूरी है। ठीक है, मर्क्यूरी डाइक्लोराइड, तो H G C L two उच्च संक्षारक होता है। ठीक है, कोरोसिव साल्ट होता है। चलिए आ, आगे जाते हैं। देखो H G C L two कैसे होगा, एच जी के ऊपर प्लस टू और दो क्लोरीन का दो माइनस। ठीक है, तो जो भी एक दो एक प्लस एक माइनस या दो प्लस दो माइनस कंटेन करते हैं ना, एक अम्लीय प्रकृति का एक क्षारीय प्रकृति का, ठीक है, तो वो उच्च साल्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? उच्च साल्ट कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इस अभिक्रिया की दर दर का स्थिरांक निर्भर करता है। किसी अभिक्रिया, एक अभिक्रिया की दर का स्थिरांक किस पर निर्भर करता है भाई? ठीक है, तो एक अभिक्रिया की दर का स्थिरांक ताप पर निर्भर करता है, टेम्परेचर पर निर्भर करता है। किस पर डिपेंडेंट होता है? टेम्परेचर पर। ठीक है, ये आपको टेंथ का पहला यूनिट है ये, तो टेंथ के बुक में पहला यूनिट आप इसको पढ़ेंगे तो इससे क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, इसके अलावा इलेवंथ के यूनिट भी पढ़ सकते हैं। देखिए अब ये क्वेश्चन जो आया है इलेवंथ के लेवल का आया है। ठीक है, कोई प्रक्रम सभी तापमानों पर स्वतः होती है, तो क्या होती है? सभी तापमानों पर कोई प्रक्रम जो है ना वो, देखिए ये एंथैल्पी और एंट्रोपी के लिए दिया है, डेल एच और डेल एस के लिए दिया है। ठीक है, तो ये बिलो जीरो दिया और ये अबोव जीरो दिया है। ठीक है, तो, तो कोई प्रक्रम सभी तापमानों पर डेल एच जो है वो बिलो जीरो होगा और डेल एस जो होगा, ठीक है, वो अबोव जीरो होगा। तो ये आपको इलेवेंथ की बुक में मिल जाएगा एंथैल्पी एंट्रोपी वाले टॉपिक पे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
मेलाचाइट से तांबे के निष्कासन में अयस्क से सीयूओ कॉपर ऑक्साइड उत्पादन में कौन सी प्रक्रिया की आवश्यकता होती है? ठीक है, तो कौन सी प्रक्रिया की आवश्यकता होती है? कैल्सिनेशन। ठीक है, कैल्सिनेशन की आवश्यकता होती है। इसके लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ, धातु एवं धातु कर्म में पूरा वीडियो बनाया हूँ कि अगर धातु के ऑक्साइड है तो उसको कैसे, किस विधि से, ठीक है, अपचयन करेंगे, किस विधि से उसका निष्कासन करेंगे, तांबा निकालना है उसके लिए, तो ये आपको टेंथ के बुक में आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं पार्ट वन और पार्ट टू में, देखना धातु एवं धातु कर्म पार्ट वन और पार्ट टू, उससे क्वेश्चन पूछता ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से निम्न में से किसके द्वारा अल्कोहल नहीं बनाया जा सकता? तो किसके द्वारा अल्कोहल नहीं बनाया जा सकता? ठीक है, तो एथाइल क्लोराइड के द्वारा, C H three C H two C L और एच टू ओ जब मिलाएंगे तो एथाइल क्लोराइड से अल्कोहल नहीं बनेगा, ऐसा बोल रहा है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। पॉलीवाइनाइल क्लोराइड का मोनोमर है। देखो पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है वो पॉलीमर है, पॉलीमर मतलब बहुलक है, और मोनोमर का मतलब होता है एक लाख, एक लाख से बनता है बहुलक। तो मोनोमर और पॉलीमर दो प्रकार की चीज़ें होती हैं। तो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, क्लोरोइथीन। तो पॉलीविनाइल क्लोराइड किससे बनता है? क्लोरो क्लोरोथ्रीन से, है ना, तो क्लोरोइथीन से बनेगा पॉलीथीन। तो पॉलीथीन को ही पॉली पीवीसी बोलते हैं, प्लास्टिक बोलते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड बोल देते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुलक को मैं अच्छे से पढ़ाऊंगा। निम्न में से कौन सा यौगिक आई टू मतलब आयोडीन टू NaOH के साथ पीला अवक्षेप निर्मित करता है? तो कौन सा पीला अवक्षेप निर्मित करेगा? Ethyl alcohol, C H two C S C S three C H two O H, मतलब C H C sorry C two H five O H को एथाइल अल्कोहल बोलते हैं। इसको इस तरीके से भी लिखा जाता है। ठीक है, C H three C H two O H. तो एथाइल अल्कोहल पीला अवक्षेप छोड़ेगा। ये आपको एथाइल अल्कोहल वाले यूनिट में क्लास ट्वेल्थ के बुक में मिल जाएगा, साथ ही क्लास इलेवंथ के बुक में भी अल्कोहल वाले यूनिट में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं। Ten to the power minus eight molality, M दिया है, मोलालिटी दिया है, H C L hydrochloric acid विलयन का पी एच मान है लगभग, तो इसका पी एच मान कितना होगा आपका? इसका आंसर होगा सिक्स। इसका पीएच मान जो होगा ना वो सिक्स होगा, पीएच वैल्यू। ठीक है, तो ये पीएच वाले यूनिट से क्लास टेन के बुक से पढ़ सकते हैं, और अगर एडवांस पढ़ना है तो क्लास इलेवेंथ के बुक में आप पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नौवें क्वेश्चन की ओर। निम्न में से किस अणु में एन एन बंध नहीं पाया जाता? मतलब नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड। तो ये बॉन्डिंग से रिलेटेड है, बंदी और अनाबंदी वाले पढ़े होंगे, ये क्लास इलेवेंथ की बुक का है। ठीक है, बॉन्डिंग यूनिट का, बंध यूनिट का, बंध एवं बंध क्रम वाले यूनिट का ये क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा N two O. N two O में सिंगल बॉन्ड नहीं होता नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच, सॉरी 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 नौवें क्वेश्चन का आंसर होगा D, N two O five. N two O five में नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड नहीं होगा। ठीक है, तो नौवें क्वेश्चन का आंसर होगा डी। देखते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर।
25 डिग्री सेल्सियस ताप पर जल का पीएच मान सेवन है। यदि जल को 70 डिग्री सेल्सियस या डिग्री सेंटीग्रेड जिसको दोनों बोलते हैं ना, ताप पर गर्म किया जाए तो क्या होगा? तो इस अवस्था में ये क्या होगा, पीएच घटेगा तथा विलयन उदासीन होगा। इसका पीएच क्या हो जाएगा, घटने लगेगा और विलयन उदासीन हो जाएगा। ये भी पीएच वैल्यू से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। एक बात आप नोटिस करेंगे कि 2017 का जो केमिस्ट्री का पेपर है, 2018, 2016 का जो केमिस्ट्री का पेपर है, उसमें जमीन आसमान का अंतर है। मतलब दोनों में अलग लेवल के क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक दो क्वेश्चन को छोड़ के कोई रिपीट नहीं किया गया कोई टॉपिक, है ना। तो दोनों में अलग अलग टॉपिक दिए गए हैं। देखते हैं दो हज़ार ग्यारह, ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर। सीमेंट की परम शक्ति प्रदान करता है, सीमेंट को परम शक्ति कौन प्रदान करता है? तो डाई कैल्शियम सिलिकेट। ये आपको सीमेंट वाले चैप्टर में क्लास टेंथ के बुक में मिल जाएगा, ठीक है। सीमेंट वाले चैप्टर में क्लास टेंथ के बुक में ये मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोहे के निर्माण के लिए ब्लास्ट फर्नेस में लावा गठन जाने में निम्न अभिक्रिया होती है। तो इसका आंसर आएगा D, C A O plus S I O two C A S I O three, ठीक है। कैल्शियम ऑक्साइड को सिलिका, सिलिका के साथ मिलाएंगे तो सिलिकेट बनेगा। कौन सा सिलिकेट? कैल्शियम सिलिकेट, जिसको धातुमल बोलते हैं, स्लैग बोलते हैं इंग्लिश में, कचरा बोलते हैं, ठीक है, सामान्य शब्दों में, ठीक है। तो बारहवां क्वेश्चन का इसको मैं धातु एवं धातु कर्म वाले में पढ़ाया हूँ सिलिकेट के बारे में। ये आपका, ठीक है, क्षारीय और अम्लीय अशुद्धि है। अगर क्षारीय अशुद्धि है तो अम्लीय क्या बोलना चाहिए, फ्लक्स, फ्लक्स मिलाएंगे, ऐसा टाइप से इसको धातुमल बना के निकाला जाता है। तो इसके लिए मैं बनाया हूँ, ठीक है, वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। विरंजक चूर्ण में निम्न में से कौन एक सक्रिय संगठक है? तो विरंजक चूर्ण का सक्रिय संगठक कौन है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, C A O C L two, विरंजक चूर्ण वाला जो यूनिट में मिल जाएगा क्लास टेंथ के बुक में, ठीक है। जो सोलह का पेपर है ना, उसमें क्लास टेंथ का बुक ज़्यादा प्रीफर किया गया है, जबकि सत्रह के पेपर में क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ के बुक से भी क्वेश्चन बहुत सारे आए हैं। तो बोरिक अम्ल S three B O three का संयुग्मी क्षार है, ठीक है। इसका संयुग्मी क्षार क्या होता है ये आपको इलेवंथ के बुक में मिल जाएगा। तो संयुग्मी क्षार क्या है इसका, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर होगा B O H four minus, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टफलॉन बहुलक प्राप्त किया जाता है, फिर पॉलीमर से आया है क्वेश्चन, ठीक है। तो टफलॉन टेट्राफ्लोरोएथिलीन से प्राप्त किया जाता है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन से टफलॉन मिलता है, जो टेप होता है ना, टेफ्लॉन टेप, वो यही है, ठीक है, पॉलीमर है। और इसका एक, एक मोनोमर क्या है, मतलब एक लाख क्या है, टेट्राफ्लोरोएथिलीन, और बहुलक क्या है, टेफ्लॉन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बंद पात्र में आयोडीन के पॉइंट एट जीरो मोल एवं हाइड्रोजन के पॉइंट एट जीरो मोल को 444 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर साम्यावस्था पर हाइड्रोआयोडिक अम्ल के 0.60 मोल बनते हैं। इस अभिक्रिया का साम्य स्थिरांक, ये साम्यता वाला है, क्लास इलेवन के बुक से ये आपको मिल जाएगा। तो इसका आंसर होगा 1.4, साम्य स्थिरांक इसका होगा वन पॉइंट फोर, ये आपको न्यूमेरिकल इलेवेंथ के बुक में मिलेगा, साम्य वाले में, लगभग सात, छठवां या सातवां यूनिट, सातवां यूनिट है। देखिए इलेवेंथ के बुक का, पुराने बुक का ना, ओल्ड बुक ही पढ़ें, सीजी गवर्नमेंट की बुक बता रहा हूँ, एन, एन सी आर टी नहीं बता रहा हूँ मैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। निम्न साम्यों के लिए आ, में किसके लिए के सी एवं के पी, ठीक है, का मान समान होगा। सी मतलब कांस्टेंट स्थिरांक है ये, ठीक है, के सी और के पी का मान आपको निकालना है, तो इसका आंसर होगा I two S two I plus I two, ठीक है, two H I twice hydro iodide, ठीक है, इसका आंसर होगा सी। अब देखते हैं अठारहवें क्वेश्चन की ओर। ये आपका टेंथ के बुक का फर्स्ट यूनिट है, इक्विलिब्रियम वाला यूनिट, साम्यावस्था वाला यूनिट में मिल जाएगा। Three A plus two B, ठीक है, से सी बनता है, तंत्र के लिए साम्य स्थिरांक का मान होगा, तो इसका आंसर होगा सी बाई ए की पावर थ्री बी की पावर टू। तो ये क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन पे, ये जो ब्रैकेट होता है ना, ये सांद्रता को दर्शाता है, इंग्लिश में कंसंट्रेशन को दर्शाता है। Concentration of C upon concentration of A की power three into concentration of B की पावर टू, मतलब सांद्रता को दर्शाता है, कितना गाढ़ापन को। ये आपका प्रोडक्ट है और ये आपका रिजल्ट है, ठीक है, तो रिजल्ट बाय प्रोडक्ट लिखा हुआ है इसमें। चलिए आगे देखते हैं। एसिटिक अम्ल की तुलना में क्लोरो एसिटिक अम्ल एक प्रबल अम्ल है, इसकी व्याख्या की जान कीजिए। तो इसकी व्याख्या आप किससे कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर होगा ए, माइनस आई इफेक्ट से, निगेटिव इंडक्टोमेरिक इफेक्ट, ये आपको क्लास इलेवन की बुक में मिलेगा केमिस्ट्री के, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। निम्न में से कौन सा एडिशनल बहुलक का उदाहरण है, एडिशनल बहुलक, ठीक है, आपको एडिशनल बहुलक के बारे में बताना है इसमें, तो कौन सा उदाहरण है पूछ रहा है। तो बीसवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा बी, टेफ्लॉन। टेफ्लॉन जो है वो एडिशनल बहुलक है, ठीक है, संघनन बहुलक है, सॉरी योगात्मक बहुलक, एक योगात्मक होता है एक संघनन होता है, ठीक है, तो एडिशनल के लिए योगात्मक बहुलक है, टेफ्लॉन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाइड्रोजन अपचयित नहीं करेगा, किसको अपचयित नहीं करेगा, किसको किसको रिड्यूस नहीं करेगा यह पूछ रहा है, तो तप्त एल्यूमिनियम ऑक्साइड को, ठीक है, किसको नहीं करेगा, तप्त एल्यूमिनियम ऑक्साइड को। एक भी क्वेश्चन विलोपित नहीं किया गया इस पेपर में, ये खास बात है इस पेपर की। तांबा का प्रमुख अयस्क है, तो तांबा का जो प्रमुख अयस्क क्या है आपका, इस क्वेश्चन का आंसर इनमें से कोई नहीं लिया गया है, ठीक है। क्रायोलाइट, हेमेटाइट, कैलोमीन, बॉक्साइट, इनमें से कोई नहीं इसका आंसर है। अयस्कों के बारे में मैं बताया हूं एक वीडियो बना के धातु एवं धातु कर्म में। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सही सूत्र क्या है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सही सूत्र होगा आपका C, C A S O four half H two O. Calcium sulphate hemihydrate, hemi मतलब आधा, तो आधा आधा जित, जितना कैल्शियम सल्फेट होगा ना उतना ही उससे आधा क्या होगा, जल के कण होंगे उसमें, जल के अणु होंगे। अब इसको और कैसे लिख सकते हैं, अगर मैं कैल्शियम सल्फेट को, यहाँ पर एक है कैल्शियम सल्फेट है तो आधा एच टू ओ है, अगर मैं दो कैल्शियम सल्फेट ले लेता हूँ, दो two C A S O four, तो उसके साथ लूंगा एक एच टू ओ, ये भी इसका सही फॉर्मूला है, याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है, अलग अलग पेपर में अलग अलग तरीके से पूछता है। अगर कैल्शियम सल्फेट का एक अणु है तो हाइड्रोजन का जल का आधा होगा, कैल्शियम सल्फेट का दो होगा तो जल का आधा होगा, एक होगा। अगर कैल्शियम सल्फेट का चार होता है तो जल का दो होगा, जितना कैल्शियम सल्फेट उससे आधा हाइड्रेट, इसलिए हेमीहाइड्रेट बोलते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा जल अपघटन कराने पर एसिटिक अम्ल देता है? कौन सा देता है भाई? C H three C N. Twenty four question का आंसर होगा C H three C N, ठीक है। ये साइनोमीथेन है, ठीक है, साइनोमीथेन या मेथाइल साइनाइड बोल सकते हो उसको, मेथाइल साइनाइड साधारण नाम और साइनोमीथेन आईयूपैक नेम, ठीक है। International Union of Pure and Applied Chemistry name, IUPAC name, cyanomethane methyl cyanide, C H three C N इसका एसिटिक अम्ल देगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। शून्य कोटि की अभिक्रिया, ये कोटि वाला अभिक्रिया वाला है, क्लास इलेवन के बुक का है, ठीक है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया का मात्रक है, कौन सा मात्रक है? पच्चीसवें क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा बी, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। ये लिख लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स, इसका मतलब है मोल, ठीक है, प्रति लीटर और यही प्रति सेकंड, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है। जब ये ऊपर जाएगा ना तो इनवर्स लग जाएगा, माइनस वन लग जाएगा, इसलिए लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स हो जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं, पृष्ठ सक्रिय अणुओं के समूह को कहते हैं, तो कोलाइड कहते हैं, सॉरी मिसेल, माइसेल आएगा, जिसको मिसेल बोलेंगे, ठीक है, मिसेल कहते हैं। ये साबुन और अपमार्जक का है, ठीक है, मिसेल कहते हैं पृष्ठ सक्रिय अणुओं के समूह को। तो छब्बीसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा ए, साबुन और अपमार्जक का ही। आगे देखते हैं फेन उत्प्लावन विधि, इसके लिए वीडियो बना चुका हूं, धातु एवं धातु कर्म के लिए ये क्वेश्चन आता ही है, 2016 और 2017 दोनों में आया हुआ है क्वेश्चन। तो फेन उत्प्लावन विधि संबंधित है, किससे संबंधित है भाई फेन उत्प्लावन विधि? ठीक है, तो झाग उत्प्लावन जिसको फेन उत्प्लावन बोलते हैं वो सल्फाइड अयस्कों से संबंधित है, इसके लिए वीडियो बनाया हुआ पूरे डिटेल में आप देख सकते हैं। जिप्सम क्या है? अब जिप्सम का फॉर्मूला क्या होगा? कैल्शियम सल्फेट ट्वाइस हाइड्रेट। अट्ठाईसवें क्वेश्चन का आंसर होगा बी। जितना कैल्शियम सल्फेट होगा ना उससे अगर दुगना जल है, ठीक है, ट्वाइस हाइड्रेट है, जित उससे दुगना जल के अणु है तो वो होता है जिप्सम, और जितना कैल्शियम सल्फेट उससे आधा अगर जल के अणु है, ठीक है, तो वो होगा प्लास्टर ऑफ पेरिस। पीतल एक मिश्र धातु है, ठीक है, तो ब्रास के लिए आपको यौगिक बताना है किसका मिश्र धातु है, तो कॉपर और जिंक का, ठीक है, कॉपर जिंक जीतल पीतल, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर देखते हैं। निम्न में से कौन सा प्रतिचुंबकीय है? ये अनुचुंबकीय और प्रतिचुंबकीय आपको ज्ञात करने के लिए ना आपको ट्वेल्थ का बुक देखना पड़ेगा, अनुचुंबकीय और प्रतिचुंबकीय। ये शायद ट्वेल्थ के बुक का पहला यूनिट है, पहला या दूसरा दूसरा यूनिट है शायद तक, पहला या दूसरा यूनिट में से एक है, उसको आपको पढ़ना पड़ेगा, उसमें आपको पूरा मिल जाएगा, ठीक है। थर्टी और अंतिम क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा डी, ओ टू ओ टू की पावर माइनस टू, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, जैसे कि मैं बताया हूं एक भी क्वेश्चन विलोपित नहीं हुआ इसमें। फिजिक्स पोर्शन में जाते हैं, यदि विरल माध्यम से स्थित वस्तु को सघन माध्यम से देखा जाए तो वह कहाँ दिखाई देगा? तो कहाँ दिखाई देगा भाई? विरल से सघन में अगर आप देखेंगे तो, तो ये दिखाई देगा आपका वास्तविक दूरी से अधिक दूरी पर, far away than its real distance, ठीक है, far away than its real distance पर दिखाई देगा। ये आपका लेंस वाले चैप्टर का है, क्लास टेंथ के बुक में अच्छे से आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण के मान से अधिक होने पर किरण उसी माध्यम में परावर्तित हो जाती है। इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को हम कहते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। क्या बोलते हैं? पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। परावर्तन रिफ्लेक्शन और अपवर्तन रिफ्रैक्शन, ठीक है। आगे देखते हैं, विद्युत धारा का मान किसके बराबर होता है? तो तैंतीसवें क्वेश्चन का थर्टी थ्री नंबर के क्वेश्चन का आंसर होगा ए, आवेश बटा समय के। इसके लिए पूरा एक वीडियो बनाया हूं मैं, मापन, ये मेजरमेंट का यूनिट है, चैप्टर नंबर फोर क्लास इलेवेंथ की बुक, चैप्टर नंबर फोर मेजरमेंट या मापन, ठीक है। इसके लिए मेजरमेंट का फिजिक्स का तीन वीडियो बना हुआ है, मेरे पहले सहायक शिक्षक प्रयोगशाला के लिए बनाया हुआ था, ठीक है, तो उसका वीडियो डला हुआ है, आप ACF RANGER वाले प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ACF RANGER का प्लेलिस्ट डला हुआ है, लिंक डला हुआ है। चलिए आगे देखते हैं, पृथ्वी के जिस स्थान पर नमन कोण का मान पैंतालीस अंश, उस स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज तीव्रता तथा उसकी ऊर्ध्वाधर तीव्रता में संबंध क्या होगा? ठीक है, तो इसका मान हो, इसका आंसर होगा आपका डी। क्या आंसर होगा? डी। दोनों तीव्रताएं बराबर हो जाएंगी। ये आपको क्लास ट्वेल्थ की बुक से मिलेगा। क्लास ट्वेल्थ का ओल्ड बुक में जो युगबोध प्रकाशन की वो पांचवा और छठवां यूनिट, एक चुंबक है तो दूसरा विद्युत है, उससे आपको इसका आंसर मिल जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, जब प्रकाश किसी विरल माध्यम से सघन माध्यम एवं पारदर्शी माध्यम में आपतित होता है तो प्रकाश का, प्रकाश का क्या होगा भाई? तो इस घटना में प्रकाश का ए, बी और सी तीनों होगा, परावर्तन होगा, अपवर्तन होगा, पारगमन होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, एक दूरदर्शी में अभिदृश्यक एवं नेत्रिका की फोकस दूरियां क्रमशः एफ जीरो एवं एफ ई, एफ ओ मतलब होता है ऑब्जेक्ट और एफ ई मतलब होता है आई, ठीक है, के बीच संबंध होगा। तो इसके बीच क्या संबंध होगा? सेकंड वाला एफ ओ फोकल जो होता है ऑब्जेक्ट का फोकल जो होगा वो आई से बड़ा होगा। तो ये आपको क्लास ट्वेल्थ की बुक में मिल जाएगा, लेंस वाले चैप्टर में क्लास ट्वेल्थ में अच्छे से दिया है इसके बारे में। एक अच्छी सौर कोशिका सोलर सेल के लिए फिल फैक्टर का मान कितना होता है? फिल फैक्टर वाला एक क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह के पेपर में भी दिया है और एक क्वेश्चन दो हज़ार अठारह के पेपर में दिया है। तो फिल फैक्टर के लिए मान होता है point zero, sorry zero point eight, ठीक है। फिल फैक्टर, फिल फैक्टर एक उसमें दिया था, उसमें वन पॉइंट फोर वाला दिया था दो हज़ार सत्रह के पेपर पे। तो एक ज्या तरंग में होते हैं, ज्या मतलब साइन होता है, कोज्या मतलब कॉस होता है और स्पर्शज्या मतलब टेंजेंट होता है, ठीक है।
तो देखते हैं ज्या तरंग होते हैं, क्या होते हैं? ऑल एबव, उपरोक्त सभी इसका आंसर आएगा। चार चतुर्थांश, एक परिक्रमण काल, दो प्रत्यावर्तन। तो ये आपका विद्युत वाले, सॉरी आपका ये आपका आरएलसी सर्किट वाले में मिलेगा, ये आपको लास्ट वाला यूनिट में मिलेगा, फिजिक्स के क्लास ट्वेल्थ के बुक में मिलेगा, ठीक है। पीछे यूनिट है लगभग चौदह से आप चैप्टर नंबर ग्यारह से लेकर पंद्रह के बीच देखेंगे, उसी के बीच में ये इसका आंसर मिल जाएगा आपको। 220 वोल्ट एसी का उपयोग करने वाले एक घरेलू उपकरण में विभव का लगभग अधिकतम मान क्या होता है? तो कितना होगा भाई? 230 वोल्ट के लिए इसका आंसर होगा सी, 325 वोल्ट, ठीक है। आगे देखते हैं, किसी कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर में क्या संबंध होता है? तो एक दूसरे के अनुक्रमानुपाती होते हैं, प्रपोजनल टू होते हैं, ठीक है। ये भी आपको विद्युत चुंबक चैप्टर नंबर फाइव और सिक्स जो विद्युत चुंबक है, एक विद्युत है तो दूसरा चुंबक है, पुराने युद्ध प्रकाशन की बुक में ये मिल जाएगा आपको। भारत भारत भारतीय घरेलू प्रयोगों में प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कितनी होती है? तो जितना भी भारतीय घरेलू घर घरेलू उपयोग में जो होते हैं प्रत्यावर्ती धारा की जो आवृत्ति होती है, फ्रीक्वेंसी जो होती है ना, वो 50 हर्ट्ज होती है। ये आग बंद करके आप लगा सकते हैं, 50 हर्ट्ज से ऊपर होता ही नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। एक्सरे किरण किरणें हड्डियों से होकर नहीं गुजर पाती क्योंकि, ठीक है, हड्डियों का घनत्व अधिक होता है। ये आपको क्लास टेंथ की बुक में एक्सरे किरण के गुण में मिल जाएगा, ठीक है। इसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा धीरे धीरे। विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव निम्न कारकों पर निर्भर करता है। तो विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव सभी पर निर्भर करता है, ऑल ऑफ the above पर निर्भर करता है, उपयोग सभी इसका आंसर आएगा। धारा, विभव, प्रतिरोध, समय, ठीक है। देखिए ये, ये इसका फॉर्मूला है, H is equals to I square R T. आगे देखते हैं, 20 डिग्री सेल्सियस या सेंटीग्रेड पर प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकनशीलता खालिस्तान कोटि होती है, ठीक है। तो आपको चुंबकीय वाला चैप्टर में मिल जाएगा क्लास ट्वेल्थ के बुक में, ठीक है। तो 44 नंबर के क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा B, minus ten to the power minus five. दो सौ वाट, ढाई सौ वोल्ट और सौ वाट दो सौ बीस वोल्ट के दो बल्ब को में जोड़कर ढाई सौ वोल्ट की सप्लाई में लगाए जाते हैं, परिपथ में प्रयुक्त शक्ति होगी। पावर निकालना है, ये क्लास इलेवेंथ के बुक में भी आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने मिल जाएगा ये वाला, ठीक है। तो इसका आंसर होगा 67 वॉट, अप्रॉक्सीमेट आंसर आता है तो 67 वॉट इसका आंसर होगा 45 क्वेश्चन का, ठीक है। आगे देखते हैं, यदि किसी त्रिभुज की प्रत्येक भुजा पर दो ओम का प्रतिरोध जुड़ा हो तो किन्हीं दो सिरों के बीच कुल प्रतिरोध का मान होगा फोर बाई थ्री ओम होगा। आगे देखते हैं, किसी सेल के दो इलेक्ट्रोड के बीच विभवांतर उस सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होता है, तो खुले परिपथ में होता है। 47 का मान होगा ए, ठीक है। ये सभी आपको सेल वाला यूनिट में मिल जाएगा क्लास ट्वेल्थ की बुक में।
पूर्ण निरावेशन में संचालक सेल से प्राप्त ऊर्जा और आवेशन में सेल को दी गई ऊर्जा के अनुपात को क्या कहते हैं? तो दक्षता कहते हैं। क्लास इलेवेंथ के बुक का है ये। भारत का प्रथम नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा कहाँ स्थित है? तो ट्राम्बे में स्थित है, ट्राम्बे मुंबई। कहाँ स्थित है? 49 का आंसर होगा ए, ट्राम्बे मुंबई में स्थित है अप्सरा। ठीक है, दो समांतर समतल दर्पणों के बीच रखी वस्तु में कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे भाई? अगर समांतर रखा है उनके बीच में इन्फिनिटी बनेगा, अनंत। उपरोक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होगा, क्योंकि इसके लिए सीधा सीधा formula three sixty by theta minus one. ठीक है, जितने भी एंगल बनते हैं ना, क्योंकि यहाँ पर दो समतल दर्पण है, इनके बीच के कोण बनेगा नहीं, तो कोण का मान जीरो डिग्री रखेंगे। ठीक है, क्या रखेंगे? जीरो डिग्री। तो three sixty by zero degree हो जाएगा। और किसी के बटे में अगर माइनस वन, माइनस वन का कोई उपयोग नहीं है अभी, है ना, तो थ्री सिक्सटी माइनस जीरो मतलब बटे में जब जीरो हो जाता है तो वो होता है अनंत। अनंत का मतलब है तो ज्ञात नहीं किया जा सकता, इसलिए उपरोक्त में से कोई नहीं इसका आंसर लिया जाएगा। सूर्य के प्रकाश में धूल के कण किस परावर्तन के कारण चमकते हुए दिखाई देते हैं? तो विसरित परावर्तन के कारण चमकते हुए दिखाई देते हैं, परावर्तन वाले चैप्टर में मिल जाएगा। आगे, सापेक्षीय चुंबकनशीलता की इकाई क्या है? तो विमाहीन राशि है ये, क्या है एक, ठीक है, यूनिटलेस या डायमेंशनलेस क्वांटिटी है ये। ठीक है, बावनवा का आंसर होगा आपका डी। आगे देखते हैं, चुंबकीय आघूर्ण है एक, चुंबकीय आघूर्ण एक क्या है? सदिश राशि है, ये सदिश और अदिश वाले चैप्टर में मिल जाएगा क्लास इलेवेंथ की बुक। ठीक है, आगे देखते हैं, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर और प्रतिचुंबक प्रतिबिंब दूरी 10 सेंटीमीटर है, तो वस्तु दूरी होगी, तो वस्तु की दूरी होगी 30 सेंटीमीटर। आपको लेंस वाले यूनिट में मिल जाएगा क्लास टेंथ और क्लास इलेवेंथ दोनों में मिल जाएगा ये। जब आर के मान के एन प्रतिरोध समांतर क्रम में लगे लगाने पर उनका परिणामी प्रतिरोध एक्स होता है, जब ये एन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में लगाते हैं तो उनका कुल प्रतिरोध होगा, तो एन की पावर टू एक्स होगा ये। आगे देखते हैं, एक वस्तु उत्तल लेंस से एफ दूरी पर रखी जाती है, उसका प्रतिबिंब होगा, तो होगा अनंत पर होगा। ये भी आपको लेंस वाले यूनिट में मिल जाएगा क्लास टेंथ की बुक में। भारी जल का उपयोग होता है तो न्यूक्लियर रिएक्टर में होता है, नाभिकीय रिएक्टर वाले यूनिट में मिल जाएगा, ये क्लास टेंथ की बुक का है भारी जल। ठीक है, एक सौर सेल से निर्मित होती है, एक सौर सेल से क्या निर्मित होती है, और एक सौर सेल खालिस्तान से निर्मित होती है, तो पीएन संधि डायोड से। ठीक है, एक पीएन संधि अर्धचालक युक्ति है, ठीक है, पीएन संधि डायोड जिसको बोलते हैं, सेमीकंडक्टर पीएन जंक्शन से। ठीक है, तो आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा विद्युत का खराब खराब संवाहक है, तो कौन सा होगा भाई? तो आश्वित जल होगा। क्या होगा? आसुत जल जिसको बोलते हैं, आश्वित जल होगा, वो बैड कंडक्टर है। ठीक है, निम्न में से कौन कांच के अर्धवृत्ताकार टुकड़े के लिए सही तरह से क्रांतिक कोण, क्रिटिकल एंगल जिसको बोलते हैं, को प्रदर्शित करता है? तो ए, बी, सी और डी चार ऑप्शन हैं। ठीक है, तो इसका मान सी लिया गया है आंसर का, क्या लिया गया? सी, ये सही है, क्रांतिक कोण को शो करता है। आगे देखते हैं, क्लास टेंथ की बुक मिल जाएगा वो आपको, बायोलॉजी वाले पोर्शन में देखते हैं। टाइलिन नाम है, तो टाइलिन क्या है भाई? एक प्रकार की एंजाइम है, ये आपको एंजाइम वाले चैप्टर में मिल जाएगा क्लास इलेवन की बुक में। निम्न में से कौन सा रक्त रक्त स्रावरोधी विटामिन है। तो आपको देखना है कौन सा, विटामिन के, विटामिन विटामिन या विटामिन के, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा, सी इसका आंसर होगा। ये आपको विटामिन वाला इसका लिए वीडियो भी बना दूंगा मैं। जलीय जीवों को ऑक्सीजन प्राप्त होता है, कहाँ से प्राप्त होता है? जल में घुली ऑक्सीजन से प्राप्त होता है। बैक क्रॉस योजित किए जा सकते हैं, बैक क्रॉस योजित जीव का जीनोटाइप निर्धारण हेतु, ये जीन वाले यूनिट में मिल जाएगा, क्लास इलेवेंथ की बुक में भी है, क्लास ट्वेल्थ की बुक में भी है। पुनरुद्भवन सुस्पष्ट रूप से प्रदर्शित किया जाता है किसमें? तो प्लेनेरिया में, ठीक है। पुनरुद्भवन वाले चैप्टर क्लास टेंथ में मिल जाएगा ये आपको। एक्स ऑर्गन स्थित होता है, ठीक है, तो आई स्टॉक में, किसमें होता है? आई स्टॉक, मतलब एक्स ऑर्गन उसमें पाया जाता है। छियासठवां का आंसर होगा बी। ड्रोसोफिला का लिंग क्या होगा यदि उसके लैंगिक गुणसूत्र तथा समजात गुणसूत्र का अनुपात 0.5 हो, ठीक है, तो वो मेल होगा, मादा होगा, ठीक है, सॉरी नर होगा, मेल होगा, ठीक है। ये आपको गुणसूत्र वाले चैप्टर में मिल जाएगा, क्लास टेंथ में मिल जाएगा। डीप पढ़ना है तो क्लास इलेवन ट्वेल्थ की बुक पढ़ सकते हैं। आगे देखते हैं, सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने यह प्रतिपादित किया कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्राप्त ऑक्सीजन पानी से प्राप्त होता है? तो रॉबर्ट हिल, हिल अभिक्रिया, हिल रिएक्शन बोलते हैं उसको, ठीक है, रॉबर्ट हिल ने देखा था इसको। किस प्रकार के पौधों में रंध्र, जिसको स्टोमेटा बोलते हैं, दिन में बंद रहते हैं? तो कैम पौधे, कैम पौधे को पढ़ा दूंगा मैं अलग से, ठीक है। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन बंद अधिक होता है किसमें? पीएच अधिक होने पर, ठीक है। कौन सा एक रुधिर गणक है? तो ईसीआर, ईसीआर एक रुधिर गणक है, रुधिर को गणना करता है, ठीक है। क्रिस्टोलाइट सेडिमेंटेशन, ईसीआर। चलिए आगे देखते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन क्या है? ऑस्मो रेगुलेशन क्या है? ठीक है, तो जल नियमन को ऑस्मो रेगुलेशन बोलते हैं, रेगुलेशन ऑफ वाटर को। निम्न में से कौन सा रासायनिक पदार्थ तीन कार्बन वाला है? ठीक है, तो कौन सा है भाई? फास्फोग्लिसरिक एसिड जो है। द्विनिषेचन, आगे दिया है द्विनिषेचन के बारे में, ठीक है, चलिए देखते हैं। हाँ, द्विनिषेचन युग्मक के संयोजन की क्रिया में क्या होता है? तो नर युग्मक का ध्रुवीय केंद्रक से संयोजन होता है, नर युग्मक का प्रतिध्रुवीय केंद्रक से संयोजन होता है, नर युग्मक का अंडकोशिका से संयोजन होता है, नर युग्मक का दो ध्रुवीय केंद्रक से संयोजन होता है। तो इसका जो आंसर लिया गया है 74 का, वो इनमें से कोई नहीं लिया गया है, ठीक है। ये आपको क्लास इलेवेंथ की बुक से मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ऐसे एंजाइम जो ग्लाइकोलिसिस की क्रिया में भाग लेते हैं वे कोशिका में कहाँ पाए जाते हैं? तो साइटोसॉल में पाए जाते हैं, ठीक है। ग्लाइकोलिसिस अभिक्रिया पढ़ना ही है आपको, खोज के पढ़ना, लेकिन पढ़ना। पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल का परा, का परिवर्तन होता है, तो किसमें होता है? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में।
ठीक है, आगे देखते हैं कॉक्सल, ठीक है, ग्रंथियां का कार्य है, तो, तो कक्षांग ग्रंथियां का कार्य क्या होता है? नन ऑफ this, पाचन, प्रचलन, अवशोषण, शोषण नहीं होता है ना, नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। मनुष्य के श्वसन तंत्र में वायुग्रह, वायुग्रहण मार्ग, ठीक है, तो ग्रसनी, श्वास नली, श्वसनी और फुफ्फुस तक जाता है, तो ये आपको क्लास टेंथ की बुक में मिल जाएगा। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा शर्करा नहीं है? तो टैलो एक शर्करा नहीं है। एबोमेजम खंड है, एबोमेजम क्या खंड है? आमाशय का खंड है। हेलोजोइक पोषण है, तो जंतु सम, जंतु के समान पोषण को हेलोजोइक पोषण कहते हैं। पर्णरंध्र के खुलने एवं बंद होने की क्रिया में निम्न में से कौन सा रासायनिक पदार्थ आवश्यक होता है? तो पोटेश, इसका आंसर होना चाहिए 82 का आंसर होना चाहिए पोटेशियम, पोटेशियम होता है। एनपी के प्राइमरी एलिमेंट्स हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। जब किसी फूल के समस्त पुंकेसर एक फूल एक समूह में पाए जाते हैं उसे क्या कहेंगे? तो इनमें से कोई नहीं कहेंगे, ठीक है। आगे आ जाएंगे, यदि पुंकेसरी तथा स्त्री केसरी फूल दो विभिन्न अलग अलग पौधे पर पाए जाते हैं तो इस वर्गीकी को क्या कहते हैं? द्विसंलांगी कहते हैं, ठीक है, द्विसंलांगी कहते हैं इसको, डायोशियस कहते हैं। 84 का आंसर होगा ए। आगे देखेंगे, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया में उत्पन्न किस यौगिक द्वारा ग्लिसरॉल का उत्पादन होता है? तो ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट के द्वारा। ग्लाइकोलिसिस की अभिक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है। श्वसन क्रिया में 8 NADP के अणुओं के NAD plus में ऑक्सीकरण के पश्चात कितने एटीपी का निर्माण होता है? तो नन ऑफ the this आएगा इसका आंसर, है ना, 86 का आंसर। आगे देखते हैं, बीज अंकुरण के समय उपलब्ध वसा के पूर्ण ऑक्सीकरण के पश्चात प्राप्त श्वसन भागफल का मान होगा, तो 0.7 होगा। निम्न तत्वों में से कौन से तत्व दीर्घमात्रिक पोषक हैं? तो दीर्घमात्रिक पोषक क्या होते हैं? जो ज़्यादा अमाउंट में है। तो इसका आंसर जो लिया गया था वो नन ऑफ this लिया गया था। जिंक, कॉपर, कैडमियम, आयरन नहीं है दीर्घमात्रिक पोषक, लघु मात्रिक पोषक में आते हैं। ये क्वेश्चन इसलिए पढ़ के बता रहा हूँ ताकि आपको अंदाजा हो कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि पढ़ बस रहा हूँ, आपको कुछ कुछ हिंट भी दे रहा हूँ। एक जीन एक एंजाइम वाद, ठीक है, किसने प्रतिपादित किया था? तो बीडल एंड टाटा में परिभाषित किया था, इसको प्रतिपादित किया था। निम्न रासायनिक पदार्थों में से किसके आसवन से वाष्पशील तारपीन तेल प्राप्त होता है? तो रेजिन से, रेजिन से वाष्पशील तारपीन तेल प्राप्त होता है। रेजिन, टेनिन सब पढ़ेंगे आप केमिस्ट्री वाले चैप्टर में।
टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं हम। भारतवर्ष के प्रथम प्रायोगिक उपग्रह प्रक्षेपण यान जो कि ठोस ईंधन पर आधारित था, उसका नाम क्या था? S L V three, satellite launch vehicle three. इसको पढ़ाया हूँ अलग से वीडियो बना के, और अगला जो वीडियो होगा इसी पर बनेगा। फसलों का नाभिकीय विकिरण से प्रसंस्करण निम्न कारण से किया जाता है, ठीक है। तो इसका बयानबे का जो आंसर होगा वो आपका होगा डी, उपरोक्त सभी से। कंदों में अंकुरण के निषेध हेतु, फसलों और दालों की रक्षा के लिए, माइक्रो बायोलॉजिकल सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए, तीनों इसका आंसर आएगा। 93 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं हम। फसल के पौधा का अनुवांशिक सुधार कैसे किया जा सकता है? तो सी, उपरोक्त दोनों से, प्रेरित उत, उत्परि, उत्परिवर्तन द्वारा और फसल प्रजनन द्वारा। प्रथम कीट जीवाश्म किस देश में पाया गया? तो स्कॉटलैंड में पाया गया था कीट जीवाश्म। कीटनाशक के हवाई छिड़काव का प्रयोग कब हुआ? तो कीटनाशक के हवाई छिड़काव का प्रयोग उपरोक्त में से कोई नहीं इसका आंसर होगा। इसको अलग से पढ़ाऊंगा मैं वीडियो बना के। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में सन 2017 तक के लिए पवन ऊर्जा के उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। कितना लक्ष्य रखा गया था उस समय? ये करंट का टॉपिक था, बारहवीं पंचवर्षीय योजना, तो 15,000 मेगावाट रखा गया था। अभी तो फिलहाल पंचवर्षीय योजना चालू नहीं है तो नहीं पूछेगा। किसान केंद्रित भारतीय टीवी चैनल है, ठीक है, तो किसान केंद्रित भारतीय टीवी चैनल क्या है? डीडी किसान है, ठीक है। कंप्यूटर की फायरवॉल है, कंप्यूटर की फायरवॉल, कंप्यूटर संबंधित भी क्वेश्चन पूछते हैं टेक्नोलॉजी में, तो 98 का आंसर आएगा सी, आने जाने वाले पैकेट्स को फिल्टर करता है, फायरवॉल सभी के कंप्यूटर पे होता है, रोकता है, ठीक है, एरर्स को और ख़राब कंटेंट कंटेंट को। सिलिकॉन सोलर सेल का एक केल्विन ताप बढ़ाने पर इसका खुला परिपथ वोल्टेज बदलता है, कितने में बदल जाएगा पूछ रहा है, तो इनमें से कोई नहीं, कोई भी वर्ल्ड में नहीं बदलेगा। आगे देखते हैं, डीडीटी को प्रथम बार किस जर्मन वैज्ञानिक द्वारा संश्लेषित किया गया था? तो इसका आंसर भी इनमें से कोई नहीं लिया गया है, उपरोक्त में से कोई नहीं, संशोधित होकर, ठीक है। प्रकाश जाल का प्रयोग इनमें से किसको आकर्षित करने के लिए किया जाता है? तो इसका आ जाएगा रात्रिकालीन कीटों को प्रकाश जाल के जरिए आकर्षित किया जाता है। अधिकांश कीट नाइट्रोजन अपशिष्ट का 80% से 90% तक उत्सर्जित करते हैं, ठीक है। तो यूरिया, यूरिक एसिड, अमोनिया किसके द्वारा करते हैं ये पूछ रहा है, तो 102 का आंसर होगा यूरिक एसिड के द्वारा करते हैं कीट, है ना। किस भारतीय राज्य में सर्वाधिक कोयला भंडार है? तो झारखंड में है सर्वाधिक कोयला भंडार, 103 का ए आएगा, झारखंड में है। झारखंड, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ यही कोयला भंडार सर्वाधिक हैं। सिंचाई का पानी जिसमें N A plus, C A plus plus, M G plus plus का घनत्व क्रमशः 22, 3 और 1 मिली तुल्यांक प्रति लीटर हो कहलाएगा, तो उसको क्या कहेंगे पूछ रहा है, तो उसको बोलेंगे मध्यम सोडियम पानी कहेंगे, ठीक है। जिन कंप्यूटरों का ऑपरेटिंग सिस्टम है, सॉरी निजी कंप्यूटरों का ऑपरेटिंग सिस्टम क्या कहलाता है? तो निजी कंप्यूटरों का ऑपरेटिंग सिस्टम आपका इसका आंसर आएगा उपरोक्त सभी, विंडोज़, लिनक्स और एप्पल ओएस, ये सभी निजी कंप्यूटरों का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, ओएस है।
सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने हेतु किसका उपयोग करते हैं? तो फोटोवोल्टिक सेल का उपयोग करते हैं, जाहिर सी बात है। 106 का आंसर होगा डी। 107, 107 को देखते हैं। भारत शासन के नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार लघु पन बिजली घर की क्षमता है तो 2001 किलोवाट से 2500 किलोवाट तक, ठीक है, लघुपन बिजली घर। आगे देखते हैं 108 नंबर के क्वेश्चन को। किसी पौधे के अंदर व्यवस्थित कीटनाशक के विभिन्न यौगिकों में अपघटन को कहते हैं। तो अपघटन को क्या कहते हैं? विषहरण कहते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो की स्थापना कब की गई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन को की गई थी। इसका वीडियो बना चुका हूँ टेक्नोलॉजी में, ठीक है। शहरी विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा शहरी स्तर पर शहरी अधोसंरचना को उन्नत बनाने के लिए 474 शहरों के लिए जो कार्य योजना पारित की है वह योजना निम्न में से किसके अंतर्गत आता है? तो ये जो योजना है ये आता है शहरी नवीनीकरण एवं रूपांतरण अटल मिशन के अंतर्गत, अमृत के अंतर्गत। अमृत मिशन को योजना को अलग से पढ़ाया था, ये उस समय का करंट का टॉपिक था। और योजनाओं के लिए छत्तीसगढ़ की योजनाओं में और साथ ही इंडिया की योजनाओं का अलग से वीडियो बना हुआ है, 5 टॉपिक बने हुए हैं, इसमें अमृत के बारे में पढ़ाया हुआ हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। मंगल ऑर्बिटल मिशन, मॉम, मॉम के बारे में पूछा, इसको पढ़ाऊंगा। मॉम मास ऑर्बिटल मिशन जिसको बोलते हैं मंगल, ठीक है, जिसे कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान द्वारा 5 नवंबर 2013 को प्रक्षेपित किया गया था। इस यान ने मंगल ग्रह की परिक्रमा आरंभ की थी, वो तिथि है। देखो डेट किसी ने पूछा था कमेंट करके, डेट भी याद करना पड़ेगा, बिल्कुल याद करना पड़ेगा। जैसे कि दो क्वेश्चन हो गए, एक इसरो वाला और एक ये वाला, ठीक है, तो आपको डेट तिथि भी याद करना पड़ेगा, साथ ही दिवस भी याद करना पड़ेगा। तो इसका आंसर होगा 24 सितंबर 2014, 24 सितंबर 2014 मतलब 20 का आंसर होगा, ठीक है। एलईडी के प्रकाश का रंग निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है एलईडी में प्रकाश का रंग? डी, डायोड के पदार्थ पर निर्भर करता है, किस प्रकार का डायोड है। वनस्पतिक उर्वरकों में द्वितीय माइक्रोन्यूट्रिएंट है, प्राथमिक जो है वो एनपीके है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, और सेकेंडरी जो है ना कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर है। इसको अलग से पढ़ाऊंगा वीडियो बना के। ये प्राइमरी एलिमेंट्स हैं, ये सेकेंडरी एलिमेंट्स हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, एक मेगाबाइट के समतुल्य है, किसके समतुल्य है एक मेगाबाइट? एक एमबी किसके बराबर होता है? सबसे सरल क्वेश्चन है, तो 1024 केबी के, किलोबाइट के बराबर। तीव्र हवादार क्षेत्र में असमतलीय ढलान वाली जमीन की सिंचाई हेतु सर्वोत्तम विधि है, कौन सी विधि सर्वोत्तम है? तो बूंद बूंद सिंचाई, जिसको ड्रिप इरिगेशन कहते हैं। औषधि फसलों, फसलें उत्पादित कर सकती है, क्या उत्पादित कर सकती है पूछ रहा है, तो ये सभी कर सकती हैं, टीके, एंटीबॉडीज, चिकित्सकीय प्रोटीन, ये सभी इसका आंसर है, औषधि फसलें उत्पादित कर सकती है।
एक सौ सत्रह की ओर आगे बढ़ते हैं हम। अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें सामान्यतः होती है, कौन सी होती है अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें? इसका आंसर इनमें से कोई नहीं लिया गया है, ठीक है। रोग के प्रति कम प्रतिरोधी, लो, लोगों के लिए कम हानिकारक, इकोसिस्टम सहायक, ये सभी, तो इसका आंसर इनमें से कोई नहीं लिया गया है। आगे देखते हैं, पानी के दिए आयतन में संचित ऊर्जा दर्शाई जाती है। तो पानी के दिए आयतन में इनमें इनमें के से सभी के योग्य भूस्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और गुप्त ऊष्मा की मात्रा को तीनों को जब आप जोड़ देंगे तो पानी के दिए आयतन में संचित ऊर्जा दर्शाई जा सकती है। अगला, एशिया का प्रथम अंतरिक्ष विज्ञान विश्वविद्यालय स्थापित किया गया। कहाँ किया गया भाई एशिया का प्रथम अंतरिक्ष? ये उस समय के करंट का टॉपिक था, तो ए तिरुवनंतपुरम में, ठीक है। ये पढ़ाया हूँ, कल के वीडियो एक बनाया था उसमें पढ़ाया हुआ हूँ ये वाला क्वेश्चन को। चलिए आगे देखते हैं एक सौ बीस की ओर। दूसरी पीढ़ी के जैव ईंधन बनाए जाते हैं, तो किससे बनाए जाते हैं? तो इसका आंसर आएगा डी, अखाद्य, ठीक है, लिग्नोसेल्यूलोसिक पदार्थों से, नॉन फूड लिग्नोसेल्यूलोसिक मैटर से। आगे देखते हैं पर्यावरण के लास्ट तीस क्वेश्चन, फिर खत्म हो जाएगा वीडियो। इटाई इटाई एक बहुत कष्टकारक रोग है जिसके किसके कारण होता है? तो कैडमियम की कमी कारण। ये दोनों पेपर में पूछा गया है, बहुत बार पूछता है, व्यापम के पेपर में भी पूछता है, इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? तो कैडमियम के कारण होता है, ठीक है। मृदा प्रदूषण किससे होता है? मिट्टी में जो प्रदूषण है वो किससे होता है? तो मृदा प्रदूषण किससे होगा भाई? बी, अम्ल वर्षा से, एसिड रेन से होगा। निम्न में से कौन जैव विविधता के स्तर से संबंधित नहीं है? तो कौन सा जैव विविधता के स्तर से संबंधित नहीं है? पादप प्रजातियों की वितान परिवर्तनशीलता, ये जैव विविधता संबंधित नहीं है, ठीक है। I hope आपको स्पष्ट रूप से दिख रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सींग वाले गेंडे संरक्षित किए जाते हैं। कहाँ एक सींग वाले गेंडे संरक्षित किए जाते हैं? जाहिर सी बात है कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। निम्न में से कौन सा बहि स्थानिक संरक्षण का उदाहरण है? Ex situ, in situ, ex situ, El Nino, ये सबको आपको पढ़ना है। आगे देखते हैं 125 का आंसर होगा ए, वनस्पतिक बगीचा, एक्स सिटू का उदाहरण है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का वन्य जीव चिन्ह क्या है? लाल पांडा, ठीक है, लाल पांडा डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का वन्य जीव चिन्ह है, ठीक है, wild life symbol of W W F. एक सौ छब्बीस, अच्छा सॉरी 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 सॉरी, इसका आंसर बाद में चेंज करते हुए उपरोक्त में से कोई नहीं लिया है वैसे तो। हाँ, इसका आंसर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का वन्य जीव चिन्ह उपरोक्त में से कोई नहीं, फाइनल आंसर सुधार के लिया गया था, ठीक है, सॉरी इसका आंसर गलत हो गया था। तप्त स्थल हॉटस्पॉट का सिद्धांत दिया गया, ठीक है, तो तप्त स्थल अर्थात हॉटस्पॉट का सिद्धांत नॉर्मन मेयर्स ने दिया, इसका वीडियो बना के मैं डालूंगा। विश्व पर्यावरण दिवस देखिए मैं बताया था, ठीक है, तो विश्व पर्यावरण दिवस डेट दिया है, तिथि दिया है, तो सी पाँच जून को मनाया जाता है। अभी अभी पाँच जून को मनाया गया था। वातावरण में इसकी अधिक सांद्रता होने के कारण अम्लीय वर्षा होती है। किसकी अधिक सांद्रता के कारण एसिड रेन होता है? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण, ठीक है, एसिड रेन का कारण है ये।
आगे देखते हैं, आई बी डब्ल्यू एल किसका संक्षिप्त नाम है? तो आई बी डब्ल्यू एल किसका संक्षिप्त नाम है? तो इसका आंसर आएगा A, Indian board of wild life, इसका संक्षिप्त नाम आई बी डब्ल्यू एल है। पृथ्वी की 250 किलोमीटर से 720 किलोमीटर गहराई से उत्पन्न होने वाले भूकंपों को क्या कहते हैं? किस प्रकार की भूकंपें हैं ये? तो पाताली भूकंपें करते हैं, ठीक है, प्लूटोनिक भूकंपें कहते हैं। भारत में नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम किस वर्ष से प्रारंभ किया गया? तो नेशनल फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम, ठीक है, जिसको फैमिली प्लानिंग कहते हैं, कह सकते हैं हम, तो ये प्रारंभ किया गया आपका उन्नीस सौ इक्यावन से। शहरों में वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो शहरों में सबसे बड़ा स्रोत क्या है? मोटर गाड़ियां हैं, जिससे जिससे कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, जो सर्वाधिक उत्तरदायी है वायु प्रदूषण के लिए शहरों में। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो जनसंख्या से संबंधित दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक, एक जनसंख्या नियंत्रण वाला, वेलफेयर वाला, और एक विश्व जनसंख्या दिवस पूछा गया है। तो कब मनाया जाता है भाई? ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। प्राकृतिक आपदा प्रबंधन में होता है, प्राकृतिक आपदा प्रबंधन में क्या होता है? तो ए बी सी सभी होते हैं, सहायता के उपाय होते हैं, आपदा आकलन एवं अनुसंधान होता है, भौगोलिक सूचना प्रणाली एवं सर्वे भी किया जाता है। छत्तीसवें क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन जैव विविधता को खतरा नहीं है? कौन जैव विविधता के लिए हमारा खतरा नहीं है? तो समोच्च वित्ती मतलब कंटूर फॉर्मिंग, ये जैव विविधता के लिए खतरा नहीं है। जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी जिसको बोलेंगे, केवल अक्षांश में परिवर्तित होता है, ऊंचाई के साथ परिवर्तित होती है, अक्षांश और ऊंचाई दोनों के साथ परिवर्तित होती है, अक्षांश और ऊंचाई दोनों के साथ परिवर्तित नहीं होती है। जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी को अलग से वीडियो बना के बताऊंगा, इसका आंसर होगा सी, अक्षांश और ऊंचाई दोनों के साथ परिवर्तित होती है। निम्न में से किसको रियो प्लस टेन के नाम से जाना जाता है? रियो डी जेनेरियो में जो सम्मेलन हुआ था रियो प्लस टेन के नाम से जाना जाता है, तो बताइएगा इसको बोलते हैं, तो इसका आंसर होगा बी, ठीक है, वन थर्टी एट का आंसर होगा बी लिया गया है सुधार कर। जोहान्सबर्ग में सधा धारणक्षम विकास का विश्व समिट, ठीक है, the world summit of sustainable development in Johannesburg, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कुल भूदृश्य का भौगोलिक क्षेत्र में आवासों की विविधता को कहते हैं, तो आवासों की विविधता को कहते हैं गामा विविधता, अल्फा बीटा और गामा विविधता होती है तो गामा विविधता कहते हैं। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन प्रदूषण का प्रमुख कारक है? तो प्रदूषण का जो प्रमुख कारक वो होगा आपका मनुष्य, ठीक है, पहले ग्रीन हाउस गैसें लिया था, फिर बाद में शायद चेंज किया गया तो मनुष्य ले लिया गया, सबसे प्रमुख कारक है मनुष्य। आगे देखते हैं, कौन सा कण प्रदूषण नहीं है? तो कौन सा कण, ठीक है, सॉरी प्रदूषक नहीं है कौन सा कण, तो इसका आंसर ई लिया गया था, पहले धुंध लिया गया था बाद में ई लिया गया, उपरोक्त में से कोई नहीं, सभी प्रदूषक हैं। कौन सा व्यक्ति पर्यावरण सुधार कार्यों से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो कौन सा व्यक्ति पर्यावरण सुधार कार्यों से संबंधित नहीं है, तो इसका आंसर आएगा विष्णु निर्मलकर पर्यावरण सुधार कार्यों से संबंधित नहीं है।
मेघा पाटकर तो है, ठीक है। तो भारत वर्ष में दो ग्लोबल जैविक विविधता के तप्त हॉटस्पॉट, तप्त स्थल क्या है? इसको हॉटस्पॉट को पढ़ाऊंगा अलग से। तो 143 का आंसर होगा डी, दोनों, मतलब कौन कौन सा? वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, वेस्टर्न मतलब पश्चिमी घाट्स और साथ साथ पूर्वी हिमालय। मात्र छः सात क्वेश्चन और बचे हैं। जर्म प्लाज्म को परिरक्षित किया जा सकता है, जर्म प्लाज्म को परिरक्षित किससे कर सकते हैं? तो इसका आंसर आएगा क्रायो प्रिजर्वेशन, क्रायो प्रिजर्वेशन से, ठीक है, क्रायो प्रिजर्वेशन से इसको संरक्षित किया जा सकता है जर्म प्लाज्म को, ठीक है। आगे देखते हैं forty eight, forty five number के क्वेश्चन को। अधिकतर वायु प्रदूषक हानिकारक पदार्थ डालते हैं, मैं सॉरी हानिकारक प्रभाव डालते हैं, अधिकतर वायु प्रदूषक हानिकारक प्रभाव डालते हैं, तो आंसर आएगा इसका डी, श्वसन प्रणाली पर। ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने के लिए कौन सी गैस मुख्य रूप से उत्तरदायी है? कार्बन डाइऑक्साइड, कल एक वीडियो बनाया गया था उसमें बताया था कार्बन डाइऑक्साइड से ही ग्रीन हाउस प्रभाव सर्वाधिक होता है, ठीक है, तो इसका आंसर आएगा कार्बन डाइऑक्साइड आएगा। बीओडी जिसको बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बोलते हैं का पूरा नाम क्या है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है, ठीक है, इसका पूरा नाम। विश्व खाद्य दिवस, देखो तीन डेट वाला क्वेश्चन पूछा गया है, तो विश्व खाद्य दिवस कब होता है? तो 16 अक्टूबर को होता है। कब होता है? 16 अक्टूबर को। C P B P C B का पूरा नाम क्या है? सी पी सी बी का पूरा नाम क्या है? सेंट्रल, इसका आंसर आएगा सेंट्रल, ठीक है, pollution control board, C P B C कहते हैं उसको, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को सी पी बी सी कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं अंतिम क्वेश्चन इस पूरे वीडियो का, कौन सा मेगा डाइवर्स डाइवर्सिटी देश नहीं है? ठीक है, तो कौन सा which is not a mega diversity country, कौन सा देश मेगा डाइवर्सिटी जहाँ पर सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है ऐसा देश नहीं है बोल रहे हैं, ठीक है, तो ई आएगा, सभी हैं, भारत, फिलीपींस, मलेशिया, ब्राजील सभी हैं, अधिकतर सभी कर्क रेखा के, कर्क रेखा और भूमध्य रेखा के आसपास वाले जो देश है ना, कर्क रेखा से भूमध्य रेखा के बीच या कर्क रेखा या भूमध्य रेखा के बीच, वहाँ पर सर्वाधिक बायो बायोडाइवर्सिटी पाई जाएगी, क्योंकि वहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होगा, वर्षा होगा तो वर्षा वन पाए जाएंगे और वर्षा वनों में ही सर्वाधिक बायोडाइवर्सिटी पाई जाएगी जहाँ पर कीचड़ वाला क्षेत्र होगा। चलिए आगे, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।